नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Jharkhand Polytechnic 6 SEMESTER या diploma 6 SEMESTER या फिर थर्ड ईयर माइनिंग के स्टूडेंट के बारे में। जो भी बच्चे Jharkhand Polytechnic 6 SEMESTER से हैं और जिन्होंने 6 SEMESTER का फॉर्म भर चुका है एग्जामिनेशन का, और जो भी बच्चे इंतज़ार कर रहे थे कि आपका एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है, सबसे बड़ा सवाल जो था कि एग्ज़ाम कब होगा, तो मैं ये चीज़ बता दूं कि आपका जो 6 SEMESTER का एग्जामिनेशन का जो फॉर्म का नोटिस आया था उसमें आप लोगों का लिखा हुआ था कि 15 मई से एग्ज़ामिनेशन संभावित है कि शुरू हो जाएगा, ठीक है। उसके बीच में कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया था, ठीक है, कि आपका 15 मई से एग्ज़ाम स्टार्ट होगा। और जो भी बच्चे हम लोगों से लगातार पूछ रहे थे कि आपका एग्जामिनेशन 15 मई से ही स्टार्ट हो जाएगा कि लेट होगा, ठीक है, तो सभी को मैंने यही बोला था कि आपका 15 मई के बाद होगा, ठीक है, बाद यानी मई लास्ट वीक या जून फर्स्ट वीक में तक में हो जाएगा आपका एग्जाम 6 SEMESTER का, ठीक है। तो आज ये जो नोटिफिकेशन है ये सभी के लिए, आप सभी के लिए खुशखबरी बोला जाए कि आप सभी का जो है एग्जामिनेशन का डेट शीट रिलीज़ कर दिया गया है। बहुत सारे बच्चे जो इंतज़ार कर रहे थे, प्रिपरेशन कर रहे थे कि आपका एग्जामिनेशन कब होगा, उस हिसाब से हम अपना प्रिपरेशन को और हाई कर देंगे, ठीक है। डेट शीट जो है वो आपका रिलीज़ कर दिया गया है। एग्जामिनेशन जो होगा वो कब से होगा ये चीज़ बता देता हूँ। एग्जामिनेशन जो है वो आपका 27 मई से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, 27 मई से, ध्यान से सुन लीजिएगा। diploma 6 SEMESTER या माइनिंग थर्ड ईयर का आपका एग्जामिनेशन जो है वो आपका 27 मई से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और पढ़ते हैं आगे इस नोटिफिकेशन में आपको सारा डेट्स आपको दिखाता हूँ। चलिए, सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं ऑफिशियल लेटर है, कोई फेक नहीं है। डेट आज का है, 15 मई के डेट में है, संभावित था बट आज के डेट में नोटिफिकेशन रिलीज़ करके डेट को आगे बढ़ाया गया है, डेट को फिक्स कर दिया गया है कब से आपका एग्जामिनेशन है, ठीक है। यहाँ पे diploma 6 SEMESTER स्टूडेंट के लिए है एग्जामिनेशन, ये नोटिस है। यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि आपका जो एग्जामिनेशन होने से पहले, एग्जामिनेशन होने से पहले जो एडमिट कार्ड आता है वो कब आएगा। एडमिट कार्ड जो होगा वो आपका 2 दिन पहले आएगा, ठीक है, एग्जामिनेशन से 2 दिन पहले, ठीक है। ये 2 दिन पहले समझिए या एक सप्ताह पहले समझिए, ये एक सप्ताह पहले यानी 7 दिन पहले दे देता है, ठीक है, JUT, okay. पिछले बार भी यही हुआ था, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस बाईस के बच्चों के साथ यही हुआ था कि आपका जो है एडमिट कार्ड वो पहले ही दे दिया गया था, ठीक है। सभी को इसका है कि सेंटर वगैरह सबको जाना रहता है, यहाँ से वहाँ देखना पड़ता है कि कहाँ से कैसे करना है, तो वो जल्दी JUT कर देती है, ठीक है। 7 दिन या 2 दिन के पहले दे देगी आपको, अपडेट कर देगी। बाकी जो नोटिफाई आपको जो एडमिट कार्ड में इंस्ट्रक्शन होंगे उसको आपको पढ़ के अच्छे से जाना है, ठीक है। ये पूरा ऑफिशियल लेटर है, यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद जो डेट है बता देता हूँ कि देखो यहाँ पे आप 27 तारीख को आपका एक पेपर होगा, यानी 27 से आपका 5 तारीख तक यानी 5 जून तक में आपका एग्जामिनेशन चलेगा, ठीक है। टोटल कितने दिन है, आप कब से कब तक चलेगा, वो आपका 2 से 5 बजे तक, शाम दोपहर दो से शाम पाँच बजे तक में आपका एग्जामिनेशन चलेगा, ठीक है। कब से चलेगा? सत्ताईस तारीख, उनतीस तारीख, तीस तारीख, एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, पाँच तारीख, ठीक है। बीच बीच में जो भी है संडे वगैरह है देख लेना वहाँ पे, ठीक है, वहाँ पे गैप आपको दिया गया है। बट आगे लगातार आपको यहाँ पे तीन दिन में देख सकते हो कि यहाँ पे कोई गैप नहीं है, पिछले बार की तरह भी सेम है। हम लोग के टाइम पे जब था ना, जब हम लोग 2022 में एग्जामिनेशन दे रहे थे उस टाइम पे उतना गैप नहीं था, लगातार सारे एग्जाम्स थे। बट कुछ ऐसा सिचुएशन हुआ था कि कुछ पेपर आगे बढ़ गए थे कुछ सिचुएशंस के कारण, ठीक है। यहाँ पे पेपर देख सकते हो कि जो इंडस्ट्रियल पेपर का, जिसमें सारे बच्चों का लगभग का ज़्यादा से ज़्यादा बैक लगता है इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग मैनेजमेंट में, ठीक है। ये वो पेपर आपका शुरुआत में दिन में है, जिस तरह से पहले भी था 2022 में भी सेम सेम पैटर्न फॉलो हुआ था कि आपका पहले इंडस्ट्रियल का पेपर लिया जाएगा। तो इंडस्ट्रियल का पेपर जो है वो आपका पहला दिन है, इसको अच्छे से प्रिपरेशन कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको थोड़ा जो मेन मेन टॉपिक्स हैं उसको अच्छे से क्लियर करवा दिया जाए, उसका जो मेन मेन पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप ज़रूर ज़रूर हमारे चैनल पर विजिट कीजिएगा, वहाँ पे आपको इंडस्ट्रियल का क्वेश्चन पेपर एकदम बिल्कुल सेट है। और अगर चाहते हैं तो ज़रूर ज़रूर हमारे व्हाट्सएप पे भी मैसेज कीजिएगा, ओके। अब देख लो यहाँ पे आपका कौन कौन सा टाइमिंग है, कौन कौन से दिन पे आपका एग्जामिनेशन है, ठीक है। तीस तारीख के डेट में देखो, उनतीस तारीख के डेट में मात्र तीन ब्रांच का है, ठीक है। एक ईसी वालों का है और C S C, C E, C A, C S I T और एक माइनिंग वालों का एग्जामिनेशन है, ठीक है, उनतीस को। बाकी तीस को सभी का एग्जामिनेशन है, आप नोटिस को देख लीजिएगा एक बार अच्छे से। बाकी सबका सेम प्रोसीड्योर फॉलो है। तीस को भी सभी का एग्जाम होगा, सारे ब्रांच वालों को, एक को भी सभी ब्रांच वालों का। उसी तरह से आपका दो तारीख को देख सकते हो, यहाँ पे आपका ईसी वालों का है और सीएससी वालों का एग्जाम है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लगातार फिर तीन तारीख को एक एग्ज़ाम पेपर है सभी ब्रांच का, फिर पाँच तारीख को सभी ब्रांच का। जो भी ब्रांच का जिस दिन एग्ज़ाम है आप एक बार देख लीजिएगा, सही टाइम पे सही डेट पे आप एग्ज़ाम सेंटर पे पहुँच जाइएगा और एग्ज़ाम देने चल जाइएगा। फिलहाल आपको पास टाइम है, ठीक है, आज पंद्रह तारीख है, ठीक है, आपका एग्जामिनेशन स्टार्ट हो रहा है सत्ताईस तारीख तक में, ठीक है। आपके पास लगभग मान के चलो, मान के चलो सिंपल सा अगर बोला जाए, ठीक है, तो आपके पास लगभग दस दिन है, ठीक है, लगभग दो तीन दिन तो आप ऐसे ही उड़ा दोगे, ठीक है। दस दिन आपके पास है, दस दिन में जितना भी कर सकते हो, जितना पहला पैटर्न है यानी पहला जो पेपर उसको आप अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जो भी लगातार लगातार में है, जिस जो आपका गैप नहीं है उसको आप अच्छे से कर लेंगे। सबसे पहला जो पेपर है इंडस्ट्रियल को आप अच्छे से कर लीजिएगा, और जिसमें गैप नहीं है, जो सब्जेक्ट में गैप नहीं है उसको इस दस दिन के अंदर में क्लियर करने की कोशिश कीजिएगा, तब जाकर के आपका एग्जाम अच्छे से जाएगा, सभी पेपर आप अच्छे से जाएगा और आपका एक भी पेपर में बैक नहीं लगेगा। होप सो अगर ये वीडियो अच्छा लगा है, कोई भी गाइडेंस के लिए आप हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। तब तक के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।